नमस्कार साथियों, मैं हूं सुशील जादौन और आप सभी के सामने लेकर उपस्थित हूं 10 मिनट्स हो, जिसके अंतर्गत हम एक वीडियो में एक टॉपिक को खलास करने का काम कर रहे हैं। साथियों, आप सभी लोग अच्छी तरह से विगत होंगे कि हम इस क्लास में जितने भी टॉपिक लेकर आ रहे हैं वो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और उनसे हमेशा प्रश्न बनते ही बनते हैं। आप निरंतरता से इन क्लासों को देखते जाइएगा। ये क्लास आपके परीक्षा के अंदर रामबाण से दो रही होंगी, क्योंकि आप दस मिनट में एक टॉपिक अगर खत्म कर रहे हैं तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। दोस्तों, अगर हम बात करें गवर्नर जनरल और वायसराय पर, हम गवर्नर और गवर्नर जनरलों पर बात कर चुके हैं, आज हम वायसराय पर बात करने के लिए आए हैं। यानी कि ये जो वीडियो है आपकी पहली वाली वीडियो का पार्ट टू है, आज आप पार्ट टू देखने वाले हैं। एक वीडियो जो इससे पहले थी जिसमें हमने बेहतरीन तरीके से साथियों गवर्नर और गवर्नर जनरलों को शुरू यानी कि पढ़ लिया था। आज जो हम शुरू करने वाले हैं साथियों वो भारत के वायसराय पढ़ेंगे, यानी कि यह पार्ट टू रहने वाला है। दोस्तों, अगर हम भारत के वायसरायों के बारे में बात करें तो भारत के वायसरायों में मुख्य रूप से आप जानते होंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद आपको पता होगा अठारह सौ अट्ठावन में एक व्यक्ति है जिसका नाम है Lord Canning. Lord Canning Minto Park Allahabad के अंदर एक पत्र को पढ़ता है, जिसके अंदर यहां पर कंपनी का शासन समाप्त होता है और ब्रिटेन की महारानी यानी क्राउन वहां के संसद का शासन भारत में शुरू हो जाता है। और इसी पत्र के अधिकार में, इसी पत्र के अंदर लिखा हुआ होता है कि जो भारत के अंदर अभी तक गवर्नर जनरल हुआ करता था, अब उसका पद वायसराय हो जाएगा। यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जब अठारह सौ अट्ठावन में ये अधिनियम लाया गया तो इससे बहुत सारे बदलाव भारत के अंदर हुए, जिनमें से एक था कि भारत में क्या होगा, वायसराय का पद होगा। यहां से पहले हम पढ़ चुके थे, अब यहां से आगे हमें जानना होगा। दोस्तों देखिएगा, उस समय अगर हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की बात करें तो अठारह सौ सत्तावन के समय में जो गवर्नर जनरल था वह व्यक्ति यहां पर कैनिंग हुआ करते थे। कैनिंग उस समय गवर्नर जनरल थे। अगर बात करें अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ तक इनका कार्यकाल है, तो जब ये अंतिम गवर्नर जनरल बने तो इन्हीं के बाद साथियों वायसराय का पद आया, तो इन्हीं को क्या बना दिया गया, भाई भारत का पहला वायसराय बना दिया गया। यानी हम कहेंगे लॉर्ड कैनिंग अंतिम गवर्नर जनरल थे तथा भारत के पहले वायसराय बने, क्योंकि ये पद ही क्या साथियों, पद ही इन्हीं के समय में आया था। तो अंतिम गवर्नर जनरल होंगे और लॉर्ड कैनिंग ही साथियों भारत के पहले वायसराय होंगे। इन्हीं के समय में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। इससे पहले की बात करें तो इससे पहले साथियों अठारह सौ अड़तालीस से लेकर अठारह सौ छप्पन तक एक व्यक्ति भारत में गवर्नर बनकर रह रहा था, जिसका नाम आपने जाना होगा डलहौजी। इसको हम इससे पहली वीडियो में पढ़ चुके हैं। दोस्तों अगर हम बात करें कैनिंग के समय में ही अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को लागू कर दिया गया। तो किसके समय में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को लागू किया गया? आप कहेंगे लॉर्ड कैनिंग के समय में। साथियों लॉर्ड कैनिंग ने यहां पर कलकत्ता, मुंबई, मद्रास के अंदर हाईकोर्ट की स्थापना कराई, जो कि साथियों आपको पता होगा जिनका कार्यकाल अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ रहने वाला है।
डलहौजी के द्वारा जो राज्य हड़प नीति चलाई गई थी, जिसे आप यहाँ पर व्यवगत का सिद्धांत या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के नाम से जानते हैं, उसको साथियों यहाँ पर किसने, आपके कैनिंग ने समाप्त कर दिया, जो कभी डलहौजी के द्वारा चलाई गई थी। अगर हम बात करते हैं अगले वायसराय की, जो भारत के वायसराय हुए हैं, वह हुए हैं साथियों लॉर्ड मेयो। लॉर्ड मेयो अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ बहत्तर तक वायसराय के पद पर रहेंगे और इन्हीं के समय में प्रथम बार जनगणना उन्नीस सौ बहत्तर में की गई, यानी पहली बार नियमित रूप से नहीं थी। अठारह सौ बहत्तर में इनके समय पर क्या भारत में पहली बार जनगणना की गई। दूसरे साथियों लॉर्ड मेयो ने यहां पर अजमेर में अठारह सौ बहत्तर में एक कॉलेज की स्थापना करी और उसका नाम अपने ही नाम पर रख दिया, जिसे मेयो कॉलेज कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? मेयो कॉलेज कॉलेज कहते हैं। अठारह सौ बहत्तर में ही साथियों मेयो ने कृषि विभाग की स्थापना भारत के अंदर करी थी। अठारह सौ बहत्तर में मेयो मेयो को अंडमान निकोबार के अंदर साथियों एक अफगान व्यक्ति के द्वारा चाकू मारकर हत्या कर दी जाती है। यह साथियों पहले ऐसे व्यक्ति थे जिनकी दौरान जिनकी मृत्यु भारत में हुई और अपने कार्यकाल के दौरान हुई। यानी कौन व्यक्ति ऐसा है जिसकी, यानी कौन सा वायसराय या गवर्नर जनरल ऐसा है जिसकी मृत्यु भारत में हुई और कार्यकाल के दौरान हुई? तो लॉर्ड मेयो को एक अफगान व्यक्ति के द्वारा अंडमान निकोबार में चाकू मारकर हत्या कर दी जाती है। तो हम कह सकते हैं कि कार्यकाल के दौरान यहां पर आ, हत्या होने वाले व्यक्ति कौन थे? आप कहेंगे लॉर्ड मेयो थे। अगर बात करते हैं अगले वायसराय के बारे में, तो अगले वायसराय आते हैं आपके लॉर्ड लिटन। लॉर्ड लिटन जो है अठारह सौ छिहत्तर से लेकर अठारह सौ अस्सी तक कार्यकाल संभालते हैं और अठारह सौ अठहत्तर में साथियों बात करें तो लॉर्ड लिटन ने भारतीय समाचार पत्र जो बहुत इंपॉर्टेंट है वर्नाकुलम प्रेस एक्ट को पारित कर दिया। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट रखिएगा कि वर्नाकुलम प्रेस एक्ट किसके समय में पारित हुआ? क्या कहेंगे साथियों? लॉर्ड लिटन के समय में। अठारह सौ अठहत्तर में पारित हुए भारतीय शस्त्र अधिनियम, जो वेपन के लिए नियम थे, शस्त्र अधिनियम के तहत शस्त्र रखने के रखने और व्यापार करने के लिए लाइसेंस अनिवार्य किसने किया? आप कहेंगे साथियों लॉर्ड लिटन ने शस्त्र रखने के लिए और व्यापार करने के लिए लाइसेंस अनिवार्य कर दिया। अगले वायसराय आते हैं जिनका नाम था साथियों यहां पर लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन 80 से लेकर साथियों अठारह सौ चौरासी तक रहेंगे और अठारह सौ इक्यासी में इन्हीं के समय में नियमित जनगणना शुरू हुई। क्या नियमित, यानी हर 10 वर्ष के बाद अब जनगणना होगी, ऐसा किसने किया? आप कहेंगे साथियों लॉर्ड रिपन के द्वारा किया गया। इन्हीं के द्वारा अठारह सौ इक्यासी में प्रथम कारखाना अधिनियम पारित कर दिया। कारखाने में जो लेबर काम करती थी उसमें बच्चों के लिए, महिलाओं के लिए क्या क्या नियम होंगे, इसके बारे में इन्होंने आधार बनाकर यहां पर कारखाना अधिनियम पारित किया। अठारह सौ बयासी में जो वर्नाकुलम प्रेस एक्ट था उसको साथियों हम बात करें तो यहां पर रिपन के द्वारा समाप्त कर दिया जाता है। इल्बर्ट बिल जो बहुत विवादों में रहा था, आप सभी लोग जानते होंगे, अठारह सौ अठारह सौ तिरासी में इसको पारित कर दिया जाता है। इल्बर्ट बिल जो था यह मुकदमे सुनने से संबंधित था, न्यायाधीशों से संबंधित था। इसको भी साथियों हम कहें तो पारित किसके समय में किया जाता है? लॉर्ड रिपन के समय में पारित किया जाता है।
अगले वायसराय हैं जिनका नाम है साथियों यहाँ पर डफरिन, और डफरिन जो है अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी तक रहे। आप देख रहे होंगे जितने भी वायसराय हैं उनका कार्यकाल इस दौरान लगभग ज्यादातरों का चार पांचों का चार चार साल रहेगा। तो अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी तक डफरिन की यहाँ पर क्या हुई, एंट्री हुई, ये वायसराय बने। और इन्हीं के समय में अठारह सौ पिचासी को आप जानते हैं कांग्रेस की स्थापना हुई, कांग्रेस की स्थापना की, इन्हीं को कांग्रेस का पिता कह दिया गया है। कांग्रेस के पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी बने, ये बात आपको पता होगी। अगर बात करें लॉर्ड कर्जन के बारे में प्रश्न बनता है, ये भी साथियों भारत के वायसराय बने जो 1899 से लेकर 1905 तक भारत के वायसराय बनते हैं। इनके द्वारा 1904 में साथियों अगर हम बात करें, एक मिनट, इनके द्वारा 1904 में हाँ भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की गई और 1905 में साथियों इन्हीं के समय में क्या हो गया, बंगाल विभाजन हो गया। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट की कैटेगरी में रखिएगा कि बंगाल विभाजन किसके समय में हुआ, आप कहेंगे लॉर्ड कर्जन के समय में बंगाल विभाजन हुआ। अगले वायसराय की बात करें तो अगले वायसराय हैं लॉर्ड मिंटो सेकंड, जो 1905 से 1910 तक यहां पर रहने का काम करेंगे। 1906 में इन्हीं के समय में मुस्लिम लीग की स्थापना होती है और साथ ही 1907 में सूरत अधिवेशन होता है जिसमें कांग्रेस का विभाजन हो जाता है। तो मुस्लिम लीग की स्थापना भारत में किस वायसराय के समय में हुई, आप कहेंगे लॉर्ड मिंटो के समय में मुस्लिम लीग की स्थापना और सूरत अधिवेशन हुआ। अगले वायसराय हैं साथियों भारत में जिनका नाम है लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, जो कि 1910 से 1916 तक हुए। इन पर एक प्रश्न बनेगा, आइएगा हम बात करते हैं वो प्रश्न क्या होगा। बहरहाल 1911 में बंगाल विभाजन रद्द इनके समय में हुआ था। 1911 में भारत की राजधानी जो थी वो कलकत्ता से दिल्ली आई थी, ये आपको पता होना चाहिए। और इन्हीं के समय में साथियों प्रथम विश्व युद्ध हुआ था। ये प्रश्न कई बार पूछा चुका है कि किस व्यक्ति के समय में कौन व्यक्ति वायसराय था भारत में जब साथियों पहला विश्व युद्ध हुआ। आप कहेंगे लॉर्ड हार्डिंग सेकंड के समय में यहां पर पहला विश्व युद्ध हुआ 1914 में जो शुरू हुआ था। आगे बात करते हैं अगले वायसराय हैं यहाँ पर लॉर्ड चेम्सफोर्ड, 1916 से लेकर 1921 तक रहेंगे। इनके द्वारा 1916 में इन, इन्हीं के समय में होम रूल लीग की स्थापना बीजी तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा की जाती है। 1917 में गांधी जी का चंपारण आंदोलन होता है। 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड इन्हीं के समय में होता है। 1919 में रॉलेट एक्ट इन्हीं के समय में साथियों भारत में आता है और 1920 में असहयोग आंदोलन इन्हीं के समय में शुरू होता है। अगले वायसराय की बात करें जिनका नाम है लॉर्ड रीडिंग, आपको दिखाई दे रहा होगा रीडिंग के बारे में। अगर बात करें इन्हीं के समय में क्या हुआ, 1922, ये डेट कहीं कहीं आपको 4 फरवरी कहीं कहीं 5 फरवरी देखने के लिए मिलेगी। तो 4 फरवरी या 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड हुआ, जिसके बाद महात्मा गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। अगले वायसराय हैं जिनका नाम है लॉर्ड इरविन, 1926 से 1931 तक रहेंगे। और लॉर्ड इरविन के समय में 3 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन भारत आया। साइमन कमीशन बना कब था तो 1927 में। इन्हीं के समय में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया जो नमक कानून को तोड़ने से संबंधित था। 12 नवंबर 1930 को पहला गोलमेज सम्मेलन हुआ। गोलमेज सम्मेलनों की संख्या कुल कितनी थी? 3 गोलमेज सम्मेलन हुए। 4 मार्च 1930 को गांधी इरविन समझौता, गांधी इरविन समझौता किस किस के बीच में हुआ? तो एक तरफ साथियों देख रहे होंगे गांधी, दूसरी तरफ से इरविन, इन दोनों के बीच में यह समझौता हुआ था।
अगले वायसराय हैं जिनका नाम है साथियों लॉर्ड वेलिंगटन। 1930 से 19 1931 से 1936 तक इनका कार्यकाल रहता है। दोस्तों देखिए मैं बात करूं तो आप जानते हैं कि एक वीडियो में एक टॉपिक को खत्म करना बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि हम 10 मिनट की वीडियो लेकर चल रहे हैं। तो हमने एक में वीडियो में पहली वाली में गवर्नर और गवर्नर जनरल पढ़ लिए थे बंगाल और भारत के। आज हम भारत के वायसराय को कंप्लीट कर लेंगे 10 मिनट की वीडियो में। आप सभी लोग ये भी बात जानते होंगे कि अगर आप मुझे थ्योरी में आप, आप मुझे थ्योरी के क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं, यानी कि क्वेश्चन डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, तो सुबह नौ बजे मैं एक क्लास लेकर आता हूं। आप सुशील जादौन सर के नाम से सर्च कर लीजिएगा, एक नौ बजे आपको क्लास मिल जाएगी जिसमें बहुत बेहतरीन तरीके से मैं आपको थ्योरी के क्वेश्चन कराने का काम करता हूं। आइए साथियों बात करते हैं लॉर्ड वेलिंगटन के बारे में। 1931 में दूसरा गोलमेज सम्मेलन इन्हीं के समय में हुआ, तीसरा गोलमेज सम्मेलन भी इन्हीं के समय में हुआ। 1932 में गांधी और अंबेडकर के बीच में पूना पैक्ट या पूना समझौता हुआ 1932 में। भारत सरकार अधिनियम 1935 इन्हीं के समय में पारित हुआ साथियों लॉर्ड वेलिंगटन के समय में। बात करते हैं साथियों यहां पर अगर हम लॉर्ड लिनलिथगो के बारे में, तो लिनलिथगो 1936 से 1943 तक रहते हैं और इन्हीं का कार्यकाल सबसे लंबा समय माना जाता है। देखिएगा 1936 से 1943 इनका वायसराय के तौर पर सबसे अधिक लंबा कार्यकाल माना जाता है। प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस के इन्हीं के समय में हुए थे। 1940 में अगस्त प्रताप आया और 1942 में क्रिप्स मिशन भारत आया। साथियों बहुत महत्वपूर्ण होता है इनका कार्यकाल। इसके अलावा यहां पर बात करें लॉर्ड माउंटबेटन बहुत महत्वपूर्ण होता है। उन्नीस सौ सैंतालीस से 1948 तक भारत के वायसराय बनेंगे। यह भारत के अंतिम वायसराय होंगे और भारत यानी स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल होंगे। अभी तक जो हमने गवर्नर जनरल पढ़े थे उनके नाम ने नाम के आगे स्वतंत्र नहीं लगा हुआ था। तो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल या हम बात करें अंतिम वायसराय कौन होंगे, आप कहेंगे लॉर्ड माउंटबेटन होंगे। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा प्यारा देश जो आजाद हुआ, अंग्रेजों से जो स्वतंत्र हुआ, वो लॉर्ड माउंटबेटन के ही समय में हुआ। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, अगर हम बात करें सी राजगोपालाचार्य, इनके बाद इस पद को समाप्त कर दिया जाता है। 1948 से 1950 तक रहेंगे और सी राजगोपालाचार्य स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय, ये भारतीय शब्द अभी तक किसी में नहीं लगा था, इसलिए क्या कहेंगे स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर आपके सी राजगोपालाचार्य बने। दोस्तों आप सभी को वीडियो बहुत पसंद आ रही होगी। एक वीडियो में हम एक टॉपिक को खलास करने का काम कर रहे हैं। आप बेहतरीन तरीके से, जबरदस्त तरीके से क्लास को इसी तरह से लेते रहिएगा, जिससे कि आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलती रहे एग्जाम में। आप सुबह 9 बजे सुशील जादौन सर के नाम से अगर आप सर्च करेंगे तो सुशील जादौन सर के नाम से सर्च करके आपको मेरी एक बेहतरीन सी डिटेल की क्लास मिल जाएगी, जिसमें हम एक घंटा बेहतरीन क्वेश्चनों को कवर कराते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग का स्वास्थ्य अच्छा होगा, जबरदस्त तरीके से तैयारी कर रहे होंगे, वीडियो को सपोर्ट करते रहिएगा। बेस्ट ऑफ लक, नमस्कार, जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों।